एक रविवार के सुपर कुप 5 दो इह बचे हैं अब देंगे जह दोगी प्रिक कर दो देंगे मुझे दे दो ये तुम्हे चाहिए ये आनन, क्या हुआ तुम मुझे इतना दोड़ता है क्या हुआ मेरी नीली, उदास हो क्या अभी तुम मान भी जाओ हार गई मैं तो इस समुद्र मा की बेटा हूँ ठीके ठीके में हार गई तुम समुद्र मा की बेटा है न ये एक दिन में भी समुद्र मा की बेटी हो तो तु भी बताएगा देखो तुम बैठो इदर तु समुद्र मा की बेटी है हे रूठो मात अनन्द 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 ये भाई अनन्द ये भाई भाई आपको मा जी बुला रही है अनन्द आरे मा क्यों चिल्ला रही है उधर कल नाव निकालने के लिए धक्षिन वगैरा लेके पुझारी से मिलने के लिए जाना बौला ना मा मुझे आभी किसी को नहीं मिलना है आनन तुम जाके उसको बोलो देखने के लिए बोलो कि मैं कही गया हूँ ठीक है माजी आ आली बाई आनन का है कल समुद्र में निकलने से पहले बड़ों को गुला कर पूजा करने के लिए बताया था उनको याद है की नहीं आपी सिर्फ जाना से काफी है बोला क्या समझ रहे हैं अपने आपको एक कैसर निया है और थोकर इन सब के बारे में मैं जाओं क्या अगर मैं वहाँ गए है तो क्या है पंचमी इन सब के बारे में तुझे पता नहीं है क्या पूछेंगे वो सब चड़ो ये भी नहीं पता है कि इस समत्र के पालने वाले संदा मरे के बेटी है न तु तुझे समझ रहे है क्या वही तो भाईजान ने भी बुला इसके लिए पका सिर्फ आपी है अगर यहां हम आये हैं तो भी पंचमी को सब कुछ याद है काउं की नियमें नहीं पालेंगे तो बहुत बुरा है उस बेवकूप को ये सब पता है कि नहीं आपको तो काफी सालों से इसका आदत है न अब ये पुजारी कुछ गडबड बोलेगा कि नहीं उनका डर है क्यों ऐसे दूर रखने वाले हैं हम तो नियम हों जैसे ही बुला रहे हैं न तुम जाकर उस तहली लेके आओ मैं जाकर बुला कर आती हूँ अब ये हुई ना बात कैसे नाव निकालना है लो एक औरता के सुना रही है अच्छा मैं एक पूछू तेरे लाडले बेटे को नियम नहीं मालूम होगा लेकिन तू अपने बड़ी बाप की बेटी है ना अगर आप बुरा मानेंगे तो वो सोच रहे हैं इसलिए वो आने के लिए मना किया आखिर मैं क्या बोलू नियम के अनुसार ही आप लोग आके बुला रहे हैं ना उस वक्त उस जमीन पे आके यहां क्या घर बनाओ पूछे तो मैंने कुछ बोला गया हां मैं हां मिला हैं ना हां ले लो ओ सब हम नहीं बूलेंगे आप यह आकर अच्छे तरह काम करवाना है जरूर मैं आओंगा वही है ना रितिया और रिवास लेकिन लेकिन तुमारे बेटे जब नाओ आओ आओ निकालेंगे तो सिर्फ मैं आने से होगा क्या हां ठीक ठीक है मैं आओंगा जैसे भी हो हम सब एकी जगह पे नाओ निकाल रहें ना आपके आशिर्वाच चाहिए वो तो हर वक्त है ना ठीक है अब मैं जलती हूँ ठीक है कल सुम्बे हम सागर किनारे मिलते हैं हां जल्दी नाओ निकालने बोलो अभी तो बहुत देरी होगे देब दवाद परकुईश सकत्सक्षल लओ बोजख़ लोगदी चेमाता ये लेलावाच बटा अल्दी चेमाता लेलावचाता अल्दी चेमाता चलो ये ले लो चलते हैं फिर ठीक ये पकड़ो अजटे है पकड़ो आज़ आज़ दो आज़ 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 दो पानी में लेगता हुआ नाओगा देखो कितना भी सुन्दर है देखो देखो रे देखो रे देखो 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 रे आज कुछ मिलेगा का नहीं मालो मैं बहुत काम है ठीके ठीके अरे तू इधर दे तुमारा बैटा वापस आया गए तो इधर का अवरत लोगों को कुछ मचली देने करो बोलोगो क्या इतना शक्त से क्यों बात करती है आखो भी मालूम है ना ये मचली के बारे में अगर मैं कुछ भी नहीं बता है तो वो सब देख लेंगे मुझे तो मालूम है ना इसकी माँ है ना क्या नमें इसको दुरगा वो भी मचली बिखन वाली थी ना आज कर मैं वो सब नहीं बूलूंगी हरी चोकरी तुमें वो पुराना बात याद है या नहीं क्या वो सब इसको मालूम है चाचे आप क्या बात करती है तो इसको पासद नहीं तो भी मैं बात करूंगी मैं ब्याद करके इस गाओं में आने से पहले मैं और इसकी मां हम दोनों मिलकर भगुत दूर मचली बेचने के लिए जाता था मालूम है उसके बाद इसका बाब एक बड़ा नावगा खरीद कर बहुत बड़ा आदमी हो गया इसका दीदी है उसका बेटा माल में कोन है वो ही आनन्द है उसके बारे में मेरा चुप रहेंगे क्या आपको व्यापर करने के लिए मचली तो बस है ना उसे चोड़कर इतने बातें क्यों बता रहे है हाँ, हाँ, बात करने से क्या हो जाता है हारी जा जा मुझे माले में तूँ का इसी है अभी इसके पास थोड़ा पाइसा है, इतना गमेंड है इसको ये चोटे से गाव मैं कितना बड़े आद्मियों को मैंने देख लिया बेड़ी आये गैमन्ड वाली आव आगया थोड़ा जल्दी चल्ला आरे अभे हाथ तो तुर्णा हर बड़ी नहीं दिखाने का हाथ जल्दे दे दे वो खुड़ा पहले वो और अवरतों को सब दे दे रहा मुझे तो रुपांच किलो दे दो बाया इसमें दारिश का मस्री सब बेचने का है क्या प्रीचने के लिए नहीं तो मैं क्या लेकर जाओंगा अच्छे दाम मिलेगे तो देंगे दाम हम ता हिकरेंगे और वो देंगे वो सब बातें फिर करो अभी तो अच्छे दाम पे ही देंगे इस जगह पे अपना ही माली का खास आद्मी यानी कि मैं यानी कि खटमल तरण बाप है रहे ठीक है तुमें एक दाम बताओ दाम मैं बोलूँगा मेरे अलावा कोई इस जेगह पे दाम भी नहीं बोलेगा अगर कोई और बोला तो तो डेगा क्या अच्छी दाम है तो मैं दे दूंगा तेरा नाव है इसलिए रेलागरी तू दिखा रहा है हाँ आप बताईए हाँ आप बताईए ये क्या तुम लोग चुम्बन दे रहे क्या अभी तुम भी तो बोलो देखो कान में आका बैदान ने बोलूँगा टोकरी के लिए 30 रुपे देंगा अच्छा इस दाम के लिए नहीं दूँगा हाँ आप ही ले लीजी तेरे को इतना हिम्मत हुआ तू आखिर मेरे को और मेरे मालिक को दख्का दिया तेरे को मैं दिखा दूँगा रहे जा रहे तिलाल जा रहा हूँ मैने कि इतनी बार तुझे बोला तू कुची भी हमारा बात नहीं सुनता है अरे क्या हुआ तुझको अपने जो बोला वहां पर रखने का पागड है क्या तू अच्छी बात भी नहीं आते बगवान डबा खोला क्या आज मिलेगा सबको बहुत सारा है ना बाजी ऐसे घुसा होने से कोई काम नहीं चलेगा यह तो कोई पहली पर नहीं है ना वो साला ऐसा काम बहुत पहले से कर रहा है ओ यही बात है तो तुझा कर चुमा दे दो उसको देखो पहले इस गावों का अधिगार किस ने लिया था मालुमे तुमको मेरे का मालूम, टिपु सुल्तान एचाल, एक टिपु सुल्तान की बच्चा कुछ भी बेलो, मगर तुमारा बाप नहीं होता है अरे देख, ये कोने मालूमे तुझको इसका बाप मुच वाला है मेरा पदी, इतना बड़ा मुच है इसको मालूमे तुझको कितना गोर आसा, कितना सुन्दर है इसका बाप मालूमे तुझे अच्चा, तो वो था ना, ये टिपु सुल्तान ठाक तरेगी कोई उसे जगड़ा करेगा, तो एक आवस देदेगा मेरी पत्नी, वो डबा लेलो, ऐसे बोलेगा ये डबा ऐसे उठाकर, एक खोल कर, उंगलियों से चटका उठाकर, इस तरह लगाएगा और एक बड़ा सा चीक, आच्छी अरे चुपकर उसका डबा है ये डबा, वो तो मर गया, लेकिन डबा ढूंड कर मैंने नहीं गी वो एक चीक चीकेगा, तो क्या हो जाते माल में, इधर का लोग सब घबरा जाता है तु मुझसे प्यार से आवस देगा, देखो वो लाती दो दो अरे वो इतना देर से कपड़े के मेरा खड़ा था क्या अरे तुझा वो टावल उटा कर एक पगड़ा बांदेगा, इस तरह हाथ रखकर खड़ा हो जाएगा फिर मुझे देखो, मैं काम पर जाता हूँ, जाकर वापस आओंगा, ऐसा बोल कर चलेगा वो किसी से मारेगे तो भी, हिदर का लोग सब खबरा कर दोट जाएगा मेरा पादी एक बहुत बड़ा तूफान है, मालूमें इस कोने से उस कोने तक एक आदमी को भी नहीं चोड़ेगा वो वो वापस आयकर मुझे बुलाएगा, तो ये डबा देकर उसको कुशी बस है इदर का साब लोग आकर उसको पाओं दबाएगा अरे माजी टाइम बदल गया, अभी शहर के बड़े-बड़े कमपनी अपने दलालों को बहुत सारे हाथ में पैसे लेके बेशते हैं यहाँ आइसा इच बोलो तुम दोनों गदे हैं, गदे, वो सब लोग इदर आने दो, इदर का लोग उससे कुछ भी नहीं खरी देगा तो हाँ किर वो मुझसे आकर मांगना पड़ता है न इस जगह पे वियापार में कौन मेरे को तोड़ना वाला मेरे को जड़ा देखना है यही मर्द है, हाँ यही यह सागर का माग का खेल एक गाउं से चले जाने को कहे तो दूसरा गाउं तुमको मिल गया आना, आभी तू कुछ है ना जनम हुए गाउं को निकल कर यहाँ आना बहुत मुश्किली हुआ बाद में सोचा है कि यहाँ सामुद्र तो इतना विशाल है ना, यहाँ नहीं है तो दूसरे यहाँ वो कितना अच्छा काम करता था, उससे बहुत बूरा मानकर दूस ही ठह रहता उन लोगोंने बीवी मर जाने के बाद उसको दूसरा बीवी आ गई मुझे मालुम है वो, तुमको उस बार में नहीं मालुम, एक आदमी को दूसरा पत्नी थी वो बेचारा है, पहले में चोटी मा से बहुत गुसा इती, बाद में उसे देखकर तरस आ गई हाँ, इस उमर में मैंने क्या क्या नहीं देखा सागर में जाकर मचली पकडने वाले के जान उसके बीवी के हाथ में है इस जमाने में वो पुराना कहावत कौन येकिन करता है इस जमाने के लड़की लड़कों कितना अंदर है मा आज बहुत ही अच्छा दिन था, समद्रुमा ने बहुत कुछ दिया चलिए ये पकड़िए अरे मुझे क्यों दे रहे हो तेरे पासी रख लो अरे मेरे पास है या आपके पास एक ही तो बात है वो ही सच्च आज अच्छा बिस्नस था तो आपके लिए ये तू कीतना अच्छा है सागर मा तुमें रच्छा करेगी मैं एक बात बता दी हूँ, एक अच्ची सी सुन्दर सी लड़की देकर तुमें ब्याग करना है मैंने भी इसी के बारे में बताने वाले थी अब भी उसके कोई जरूरत नहीं है इसे सुना है दादी, इस जगह में उसी एक लड़की है क्या? मैंने कुछ नहीं बोला ऐसे, एक नहीं लड़की को देखने की जरूरत नहीं है आहा, वो बाजना शुरूर किया ठीक है, मैं चलती हूँ अरी अम्मी, कल तक तो सुखा हुआ समंदर था ना? आज कैसे थी? ज्यादा मच्री पकड़ा आगे अरे क्या बोलने का? अरे इतनी मच्री थी, उठाने में बहुत ही मुश्किल था ये सब आरंद भये के वज़े से है ना? ये सब ओ रहा है हर नाववाले के जैसे नहीं है अपना भाई, अपना हिसा कुछ जादे ही दे दिया उन्होंने आप भी उसी तरह ज्यादा कमानी है, बाद में हम भी निका कर सकते है ना? आमीना शादी तही क्या क्या, अच्छा खाना होना चाहिए, तब मजा है बहुत बड़ा प्लान बना है, सोने के लिए अपना जगा नहीं है, वो साला जाकर शादी करने वाला है अरे बीवी क्या जी? ये पानी लेक्या या क्या? हाँ जी यही बत फिर देरी किस बत की, अपना बेटी इसका गबला दे दिया क्या? वही देने आई थी में तू पहले काम कर, शादी और जना जा शबबाद में तेरे को मैं बहुत बार बोला है, काम के बीच में कोई कहानी ने बोलना मैं कुछ भी नहीं बात करें तो तेरी बेटी बोली ना, वरना पानी ले दे वाला वो लड़का बोला क्या? मेरे को एक बार गुष्या आगया ना, जो उटा कर पटा दूगा सबको अरे में आ रहो भाई अगर मेरा नजर नहीं गया तो हर जगा बरबाद हो जाएगा अली भाई अभी तक आया नहीं? भाई मैंने देखा वो अपने मकार भाई के दुकान में सोते हैं ना तब अपने मकार भाई और उटी बीबी अरे वो सब मिलकर उस दुकान में ही सोते हैं यार हाँ वो आ रहे ना, उनी से पूछ ले ना तो नहा लिया क्या? समदर के लिए एक सचाई है अगर औरत के साथ लेटा तो नहाने के अबाद ही समदर में उतरना अब औरत के साथ लेटा कौन? हाँ, तू वो मस्तान के दुकान में सोता है ना? दुकान के अंदर नहीं सामने, बाहर मेरे को वो लड़की बहुत पसंद है लेकिन मैं शादी किये बिना हाँ चल जाके नाव पे बैठ जाए तो फिर वक्त बरबाद नहीं करना, चलो ए भगवान, इनके देखबाल करना आज मेरे को एक चीज तो जाना ही जरूरी है इस तरह में और मेरे पाती मिलकर इदर का लोग उंको मार-मार के चूर किया मारते वेक सब लोग नीचे गिर जाएंगे तो फिर मारने वाले भी गिरते गया मारने वाले काई से गिरेगा अरे बेकार में मुह नहीं मूल लेका, चलो मेरे जैसे मा तुमको मिलेगा तो तुम्हारा भाग यही वो ही सोचो तु मान में मारने वाले आया क्या सब नाओ के बाज़े में खड़े हैं ना थो ठीक है, सब लोग मिलकर उसे मारेंगे अरे ये क्यों जी आप बात उल्टे सीरे कर रहें पहले बोला गिरने के लिए, अब ही बोल रहा है मारने के लिए अगर तुम कुछ चाहिए तो मुझे पूछो इस तरह पाउं रखर, इस तरह पाउं रखर इससे किचकर एक तपट मारेगा तो अच्छा वो सब तो वो लोग करेंगे ना आप सिर्फ चलिए इदर ठीके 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 लो यह मचली और क्या करें यार इसको यह मचली अपने को ना दिये बिना तू किसको दे रहे यार अगर तू अच्छा दाम देगा तो हम तेरे को देंगे बाई आप हम ताय करेंगा भाई अभे जान अभे वो सब पहले अपने बॉस को मालूमे ना भाई देर लिए अभे तेरा बॉस साला फोर रावने को में देख लोगा देखना हूमें किसे तेरा यह दिया अबे मारो इस लोटों को अबे एक ली आद्मी सांडे ने आरे ने ग्या अरे उट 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 उससे मार उट ऑहहँगगगगगap हुआ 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 है हुआ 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 Pakistani जोर है Oege है игрा बजर हुआ हुआ है करूझ है? कर दो कर देख है? रख हम रखने के या? आट़किते है? याव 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 यू.. याव पूभार याव यूआ जए प्लचकरगा या याव यू यू मार्ड़ा यूए नगए अब यूए जए को आपकोको पाय? आपको एफ फिर से चक्कर खा रहे है याद इस तरह पाऊ रखकर उस तरह पाऊ रखकर पीच्चे मोड़कर दोड़ा सुन लेजिए ये जो है वो नाव चलाने के लिए इससे मारूंगा तो मर जाएगा हम महनत करते हैं कमाने के लिए नहीं ताकि हर कोई यहाँ पे भूक से ना मर जाए हम मचलियों को अच्छी दाम में ही बेचेंगे उसके लिए अगर कोई रुकावट हो तो अगली बार मैं तुबहें मार जा लूगा रमला उधर क्या कर रही हो रमला इधर आने के लिए बोल रहा हो ना उधर से क्या देख रही हो सुना है कि यहां कुछ जगड़ा हो रहा है देखने आये ति वो कैसे है अच्छा इसको देखने के लिए तो मतलब मेरे को कुछ हुआ तो ठीक है ना बात नहीं है इनके लिए तो कोई और नहीं है ना आनन भाया, अच्छा होने के लिए आल्ला से दुआ मांग रही हुँ में. उन दुश्मन आपको पीटा है क्या? इनको मारना नामुम्किन है. मैं जाओं. अली भाई, तुम बहुत किस्मत वाले हो. वो मुझसे बहुत प्यार करती है. लेकिन उसकी अब्बू हमारे शादी के खिलाफ है. वो साले के मन में कुछ और है. उनसे शादी करना ये उनका प्लैन है. क्या बात कर रहा है? रमला मस्तान की बेटी है ना? बेटी कैसी बीवी बन सकती है? वैसे नहीं. इनकी अम्मी जो है ना, उस लॉंडे का तीसरे बीवी है. इनकी अम्मी की पहली शादी में से है ये. किस तरह का आदमी है वो? तू पहले एक मकान मना. उसके बाद इससे शादी करना. यहींच बात मैं भी सोचता हूँ. यहीं सीजन का काम खतम होता ही अपना शादी. अच्छा, आपके भी दिल में एक सपना है ना? क्या है उनका नाम? उसका नाम नीली है. वो सब कुछ उधर ही छोड़के मैं इधर आ गया. उस जगा छोड़ा भी तो क्या? आपके पसंदेदर लड़की को की छोड़े? अली भाई, दुनिया के बारे में तुमें और समझ रहा है. इधर पैसा ही सब कुछ है. उसी के लिए लड़ते हैं. अगर पैसा हो तो कोई कुछ भी नहीं पूछता. सब कुछ हर कोई भूल जाता है. नेकी नाम आप आज एक बड़े नाव के बालिक है ना? अभी मेरी मन में बस मा है. मा के लिए मैं कुछ भी करूँगा. जानते हो मेरे लिए उन्होंने क्या कुछ नहीं खोया है. पूरी जिन्दगी मेरे लिए जिया है. उनकी खुशी के लिए मैं कुछ भी करूँगा. नीली दीदियां आपने बड़े मचली को जिन्दा देखा है क्या? हाँ, वो इतना बड़ा था सच्ची, मैंने तो यह बी तक देखा नहीं है अगर तुमने आनन्द बाया से पूछा तो बस पाकर लेके देंगे ए तुम इतना तकलिफ मत तुठो मुझे पूछेगा तबी, मैं भी कुछ न कुछ जानती हूँ हरे क्यारी, तुमको येकिन नहीं है क्या? जूट कहेंगे तो कैसे मानेंगे? हाँ, जूट? मेरे को पंचवो उमर में मैं उसे देख लिया मैंने सीधे वो समस्चली को पकड़ा वो तो किसी सुखा हुआ मचली होगा अरे, चल तू, तुम सब लोगों को देखना है क्या? मैं पकड़ कर लाओंगी, सिर्फ आनद नहीं है में भी इस आगरमा की बेटी हूँ अगर दैर्य है, तो समदर में जाके दिखाओ नाव तो वहीं पे पड़ी है चल चल देखो, मैं जाओंगी अगर दिल है तो जाओ ना सच में में जाओंगी जाओ चल तू, तका मर जाओ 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 है तुम लोग क्यों ऐसी देख रहे हों बड़े मच्छले पाकने के रिए देदी गई है किधर दो समद्र को अंदर अरे बापरे यह नेली किधर गई आरे डीली अरे उदर अरे उदर इली पकड़े रहे ना जोटना मत आजा अभी जाओ कुसम उपर उपर अभी बाहर निकल निकल बाहर नहीं मुझे उटाओ प्रेट जाओ झाओ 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 जाओ याओ झाओ झाओ याओ झाओ झाओ देखो ना मैं तो कितना पागल हूँ तुझको मैं गले लगानी आये हूँ तु तो मेरे प्यार हूँ आजा मेरे जाने जान तुझको नहीं छोड़न मैं तु आजा करना चला देखो ए अच्छा मासर मैं तुमको दूंगी देखो ना मैं तो कितना पागल हूँ तुझको मैं गले लगानी आये हूँ तुझको मैं अच्छा मैं तुमको नहीं आये हूँ मेरा मन तो मचल मचल कर ना चता है पूलों की बारिश में आकर हम दिले देंगे मुझको इतना तडबाते हूँ क्यों ये बता एक चुमन के लिए तरचाते हूँ मैं लेहरों पे तुम आकर मिल जाँ ये हावा की तरह मुझे उठाँ इंतजा करके मैं तो आओ जा मेरे सन के हम दो रों जाएंगे दो तुम मेरे पागल के लो हो देखो ना मैं तो कितना पागल हूँ तुझको मैं गले लगाने लाई हूँ हम सब मिलकर सबनों का एक गाना गाएंगे आओ जाएंगे उसपा कही दूर जाएंगे त्री मतागे जाकर हम सब मिलकर नाचेंगे मेरे हम सब लाकर मुझे लेके जाओ सबनों का दुनिया में ओ हस कर नाचो आगाओ मैं अब चल चल कर आगे जाओ हाथों की कंग नाचेंगे हमां तु आजाँ असपास मैं गाओं तुम बिदा तु होगे को नाचो पितना आगल हूँ तुझको मैं गले लगानी आई हूँ तु तो मेरे त्यार हो आजा मेरे जानी जाओ तुझको नहीं चोड़ू मैं तु आजा कर नाचेंगे देखों ये अच्छा मोसन मैं तुम को दोंगी ये जाओ देखों ना मैं तो कितना आगल हूँ तुझको मैं गले लगानी आई हूँ तुझको जैसे तुम लोगों ने बोला मैं तुम्हारी नीली दीदी को लेके आया हमको नहीं चाहिए बचा के लेके आया ना तुम्हें रख लो फोन किसको बचाया आप लोगों को मालूम है गया मुझे तो बहुत बड़ा मचली मिली थी ये आनदा कर बचा लिया ने तो वो बहुत बड़ा मचली पकड़ कर में इदर आकर खड़ी हो जाती मालूम है वो सब देकर तुम लोगोंने कल बता थे इदर का मर्द लोग सागर में जाकर छोटा-छोटा मचली पकड़ कर लाता है लेकिन हमारे साहिली समुदर में जाकर नाओ में बहुत बड़ा मचली वो इतना बड़ा है अकेले पकड़ कर लाए वो सब लोग बताएंगे हमने तो देखा न कैसे पकड़े हैं तु जा अनन्त या रहे बहुत हजर ही है तु एई जितना भी बोले तो सुनते नहीं आवर इदर उदर गुमते रहती है क्या अपना अउकात भूल के लड़की लोगों के साथ गूमने फिरने वाले तेरे को मैं देख लूँगा तुमको समझा रहा इसाली इदर आए अरे तु चुपकर ने तो मारूँगी उसके लिए अबी हाथ चोड़ो ने तो में मारूँगी तुझे इसके लिए मेरी मर्दानगी की क्या कमी है अबी एक मूच रहकर आदमी नहीं बन पाएगा मालूम है तुझे अरे मेरे प्यारी बीवी जान आखिर यहां तो कुछ हुआ ही नहीं ना अरे वा यह लिड़की के बारे में क्या मान में तुझे देखो वो तुमारी बेटी है ना इसे में नहीं चोड़ूँगी मा बाप से क्यों इतना चिल्ला दिये वो क्या क्या अरे तुझे चुपकर नहीं तो मैं तुझे मारूँगी तुमारा बेट में में आभी बत्ता दूँ क्या इधर आकर भाई यह जूट बोले इसलिए मा को गुसा आया उस समय उसको उतना गुसा नहीं तो तुझे मारता था वो खाने के बोद वो गुसे में गया है चुपकर खड़ी हो जा नहीं तो मैं आकर मारूँगी तुझे उसको मत दिखाना देख देख के मेरा हालत यही है न पहले तुझे मोरना चाहिए उस दिन बतायता अमारे नव के कामे उसे मत बोलाओ वो बहुत अच्छा काम करता है वो जो मैं बोला वो गलत है क्या आज इस जगह में उनके जैसे एक नवजवान ऐसे मेहनत करने वाले को तुमने कभी देखा है आश्टक उसके बारे में उस दिन तुम क्या क्या बतायता अब क्या हुओ मुझे बुच्छ आता है आरे तु बोल मैं क्या करू आब जेल दी हमारे बेटी के ब्या करने के बारे में सोचो तु मुझे अभी नहीं शादी करना है मुझे अभी पढ़ना है तुम्हारा पढ़ने के बार में मुझे मालुमें, एक एक लास में दो तीन वर्ष बेटी है तू मेड़ा पढ़ने वाली है, लेड़ी की बतना मुझा एक तो गाउं के लियाग नहीं चोड़ेंगे बतना नहीं हुआ न बहुत अच्चा, अब मेरे को काली दे सकता है न अब मैं क्या गलत बात बताई, तुम्हारा साही बहन के बेटे से इसे अब्या करवा दो लेकिन उस वक्त तुम ऐसे नहीं बोला न, वो काले बंदर के लड़का बोला न वो साच्चे न, तुमारे बहन क्या गोरी है क्या, उसकी बेटा, उसका पिदा जैसा है मालू में अब्भी वो अपना बाप का बेटा बन गया, हो ने दे, अब्भी सब सही है, लेकिन इसके कारण तुम मेरे को गाली मत देना हाँ, चोड़-चोड़ मुझे नहीं सुनना है, हाँ, वो मेरे बहन का लड़का है, लेकिन मेहनत करने वाला है कि ने पूछे तो, मेरे को कुछ खास नहीं लगता उस बता अब्भी वो सामुदर में जाएगा तो क्या, हाथ में बहुत पैसा वाता है ना पूराना बात बताकर यूही बैट जा इदर, कल हमें दूसरा गाउं जाना है, जल्दी से हमारा बेटी क्यों ब्या करवाना है, ये पड़ने को जाएगा तो भी मुझे इदर आच्छा नहीं लगता है, मालुमें तू भी तो बहुत टेंशन दीना अपनी मा को मेरा बेटे के आनदो बाद में बता दूँगी आज भी मेरे को नीचे सोना पड़ेगा खवा, नहाँ, नहाँ, नहाँ अनन्द नीली रो मत मेरे लीली को मैं किसी के लिए नहीं छोड़ूँगा कल मुझे कुछ लोगों ने लड़के देखने आता है तु जाब, कुछ न कुछ तो जुगाड करेंगे हैं मैं समुदर में डूब कर मार जाओगी जब तक मैं जिन्दा रहूँगा, मेरे साथ ही तु रहेगी तुझे मैं मरने नहीं दूँगा, किसी और के होने भी नहीं दूँगा आनन्द मा आप दोनों के मन में क्या है कि मुझे मौलूम है प्यार करने वाले ये एक साथ जीवन पितानी है मगर ये एक बात बड़ों के बात भी माननी पड़ेगी अगर उसे पसंद नहीं है तो वो हम नहीं करने चाहिए हम तो पाप करने वाले हैं इसलिए तो जो आपके बड़े वाले कहते हैं उसी बात को मानने पड़ेगी ये एक और नश्ट सहने के लिए हमारे मन में तो बल नहीं है तुम जल्दी गर वापस चलो बेटी मैं नहीं घर जाओंगी मैं सामध में जायकर बाद जाओंगी कहा जाने वाली हों तू नहीं बग्वान में क्या करूँ क्या है आनद ये सब तू इदर है पोकड़ी या करने माले लेड़ीकिको राथ को चुपके आ कर भुला कर तू इदर लेके आया मैं तुझे देख लूंगी और तुम चुपकर करी किया है हरे वा तुम्हारा बैर में सब कुछ मान में तू और तुम्हारा दीदी इस कॉणनी में अरे बुद्या चुप रहे हैं रात के टाइम है सब को पता से लो तुछादी रुख जाएगी चोड़ मुझे च चलो आदर चलो अरे आओ तुस्से जाकर अच्छी तरह जगण करने कर ने तो में तुझे ने ही चोड़ूंगी जाओ अंदर क्या बैटी है बैहरा अंदर चुपकर नहीं बैटो बाहरा तु अरे वा बैहरा आ तु इदर हटके कटा रहे कहा है वो चोकरा तुम्हारा देखो हाकरी में एक बात बताती हूँ अगर मेरे बैटी के आसपास उसे देखोंगी तो आसपास काटने के बाद पेड़ भी काटने के बाद भी समधर में जाके फेक देंगे उसको इस तरह बात करना अच्छी तरह बताओ उसे दुबारा इसे कुछ नहीं करेंगे उसकी अगर शादी तय हुआ है तो वो हम करके भी दिखाएंगे यह मेरी बात पर रेकिन कीजिए कभी ऐसे नहीं करेंगे तुमोरी मौ मरने के बाद मेरी माने तुझे पाला है न इसने बताती हूँ उससे मेरे गेर के पास देखोंगी तो सच में मार ना लोगी तुमोरा बेटा कैसा है सब लेड़ी की लोगों के पीछे जाता है न वो तुमोरी वो सोबाव उससे भी मिल गया देखे बेकर के बाते मत कीजिए अरे वा बेकर के बाते क्या अरे तुमोरा दीदी इस गाओं कर इदर उदर घूम कर एक बेटा को पाइदा किया ना वो ही ह मैंने यूही बेटी दिए है क्या यही किदा देखे उस दिन भी इसी चाकु लेकर मैंने आई थी अगर मेरे बेटी के शरीर पर चोटा सा दाग भी निकला है तो ना आपको मार कर समुद्र में पेंग दूँगी आपको शरीर को बस काट काट कर बेजूँगी मैं बहुत दिनों से मैं भी देख रही हूँ सोचाता की मेरे तीदी बहुत अच्छी है वो बुरी नहीं है उसी की तरह मैं ही हूँ ये समुद्र मा की कसम है चला चला'll मेरे को बचे ले हो अबे ओ या वरत कहां है इतना लड़का मेरे लड़की के साथ अगर वो घुमे तो उनको मैं खतम कर दूँगा मुझे ऐसे बर्ताव कर रही हो तू तेरे मा को कैसे बलाओगे तेरी मा की साथ कैसे हुआ ही होगा अबे यार तू यहां से चुपचप चले जाना अच्छा है अबे जा रहे बुड़े अबे तू बेकार में जगडा कर रहे इनके बेटे को पता चला ना बाढ में जा तू तो आखिर उससे चेला है ना अबे जा आबे नहीं जी नहीं उसको छोड़ी आपे तू जाना यार अबे ओई चंदरा तेरा मेरे को मालूम है कि तू दारू पिया हुआ है यहाँ आके रेलागिरी नहीं दिखाने का अपना यह जो आउरत जो है ना हार एक आउरत की जैसे नहीं है तेरे को चीर के फिक देगी वो पहदा नहीं किये तू भी जिन्दगी का दर्द उसको मालूम है अगर गुस्सा आ गया फिर कोई तूफान उनको थमा नहीं पाएगा अब तू जा अब तू जान अभी चंदरा बिटा और थोड़ा दारू देना बिटा आप जड़ा घर जाई अभी एक बोतल छोड़के एक गिलास भी नहीं देंगे अबे मैं जो भी कमाता हूँ यहीं आके खर्चा करता हूँ ना अबे जितने भी खर्चा करता हूँ पीते हैं ना तू जा अबी तू मेरे घर में आके मुझे ही बारेगा अबार में अबार साथ जग भी बारेघटा प्रिज़दबी बारेघरा यहीं तूज़शनिक प्रॉशनिक अभल यहाँ लीज़बी आड जन्दी आगा गुजी किसको पक्राव तोरो मिनका इस अंगारह हो अपरे अभाव अपने चंद्रे को मार रहे है है अभी अनूद अथो यह मेरे लड़का को छोड़ो याँ हट जोड़ो अरे पापरे है अरे ओमेरे दीदी काहा है एरे बीवी जान इसको या के मुरा समालो यार अबे तु अबिज़ा गया हट जार अपरे मेरा बाबरे कौन मेरे बेटों के इस तरह मार कर चोड़ देया इस तरह नहीं चोड़ने को उन लोगों को मेरे बेटे को उठाओ उठाओ सब मेलके और उसके पास जाके मार खाना क्या था नालूँगी में उसे यूँ ही नहीं चोड़ूँगी में उसे बाद में देख लूँगी मार के टुकड़े टुकड़े करके समुझन में फिक देंगे माव कीजिए हम तब बहुत पापी लोग है इस गाओं को चोड़कर हम चले जाते हैं जाना पड़ेगा जाना ही पड़ेगा इस गाओं को एक उस्ताज है यहां एक नियम है कुछ भी तोड़ने ने जेंगे हम यहाँ तुमको याद है ना, तुमको पहले ही ये गाउन शोड़ने के एक नियम दिया चा पहले, जब तुमारी बहन और वो मुसलमा लड़का प्यार में था, जब वो जवन लड़की जब घर में ची और तुम लोग नाव और जाल खरीजने के लिए बाहर गया, तब एक दम मैं सब सब्सिस में दाखिल दिया, और तुमारा बाप दूसरे एक आदमी के बीवी को प्यार करके घर पे लाया, तब ग्राम पुजारी को दक्षना सब्जी है क्या, यही नहीं, जब उनको घर से बाहर जब निकाल दिया, तब समुंदर में जाने वाला मांजी जब वापस आके देखाये तो उनका बीवी और प्रेमी मरा पड़ा हुआ था, ऐसे कितने बार तुमारे लिए इस ग्राम के लोगों का पैर मैंने पकड़ा, अबी देख, शाजी चाहि किया हुआ लड़की के पीछे एक बंदा पड़ा हुआ है, करने ने जूंगा, मैं यह होने ने अब देख, उनको जो चाहिए था, वो मिलने के बाद, हम बेकार और वो बन गए यहां का बड़ा राजा, मानूगा नहीं, मैं यह होने ने जूंगा, मार के फिक देंगे दोनों को हम चले जाते हैं, इस काहों को चोड़ कर चले जाते हैं हम, हम को माफ कीजिए, मेरी बेटी को माफ कीजिए, हम चलते हैं कहीं भी चले जाओ, वरना चूनों को मैं इस काहों में जीवन रहना मुझसे नहीं होता है अगर तू तो मेरे पास दूसरे काहों नहीं आये होना, देखते रहना, इस समुद्र में तेरे माँ लाश पड़ेगी हम किधर जाएंगे? कहीं भी जाएंगे, समुद्र इस काहों के ही नहीं है विशाल जैसे दिखते हैं इस समुद्र में, किसी शोर के जाकर हम जीवन बिता सकते हैं, हमको मालूम है अगर ऐसा ही जाना है तो फिर जाते ही रहना है ऐसे ही सब कुछ छोड़ चार के जाने के लिए हमें क्या पाप किया है? हम पापी लोग है, जीवन बर्दा होना पड़ेगा जब तक मैं जिन्दा हूँ, तब तक मेरे बेटी के सामने ही होना होगा अगर तुझे कुछ हुआ है ना, मैं जिन्दा ने रहे पाऊंगी तुझे ही साथों में सौंप कर, तेरी मा मर गिये बेटा चलो पकडो वैसे ही हम यहाँ पे आये, मेरे पिता जी इधर ही थे लेकिन अब जब हम आये कुछ भी नहीं है मेरे पिता जी के दूर के दृष्चदार भी सब कुछ लेके अपना मोटी लक्ष्मी की जोरू ना, शंकर साहबा उनके जाने के बाद जो भी कुछ था, वो सब वो ले गए, कुछ भी नहीं बचा तो ऐसा नहीं, जब समदर में गया तो मर गया ऐसे गंदर लोगों को अपनी समदर की माता जल्दी बुलाएंगे कैसे भी करके, हमने खुद के लिए यहाँ पे एक घर बनाया है मेरे पापा के नाम पे जो भी था, वो सब लेने के लिए हम इदर आये है करके वो दोनों शुरू हो गए, मा और बेटे मिलके अत्तर चाहिए क्या, अत्तर अत्तर लो भाई, अत्तर मर्द हो या अवरत, साब लगाते हैं अत्तर अरे मकारबाइस हो रहे क्या, सालाम अलेकूम अवालेकू असलाम मैं समझा कि आप ये सब बेच के वहीं पर बेट गया यहां आके बहुत दिन हो गया इस गाउं के तो लोग अपने को बिजनेस ही नहीं दे रहे ना हो सही है, सही है, सही है, सही है अरे मकारबाइस, कौन है ये फरिस्ता वो तो हमारी नहीं बीवी की लड़की है अच्छा हाँ, वो लड़की बड़े होने के बाद देखो, मैं अपना बीवी बनाऊँगा अल्ला, आपकी तो तरकी बच्ची है अरे मकारबाइस, लेकिन इस फरिस्ते को लेके तुम्हें एक बड़े तक्ती पर पाउन सकते हो हाँ देखो, अब भी हमारे मुल्क में अरब मुल्क से बड़े-बड़े शेख आने का टाइम है वो क्यों आते हैं मालूम है किस लिए अरे मौज मस्ती के लिए अब याई शेख गंदी बाचा नहीं करने का रहे आरे गंदी बात नहीं है वे मकर बाई जड़ा सुनो, ध्यान से सुनो ये शेख लोग जब आते हैं बड़े-बड़े सोना और गहने वगेरा सब लेके आते हैं उसके बाद ऐसे फरिष्टों के साथ वो शादी करते हैं दो-चार महीने के लिए वो बेगम और बाच्चा के जैसे मौज करते हैं और ये मौज मस्दी के बाद वो लोग जब जाते हैं ये धन दौलत सब इस फरिष्टों को देके वो तीन बर तलाग देके चले जाते हैं वैसे गया तो इस फरिष्टा फिर किसका बनेगा अरे इसी मक्कार भाई का और ये धन दौलतर गहने किसका अरे वो भी इसी मक्कार भाई का तो फिर मक्कार कौन है बड़ा सुल्तान मक्कार सुल्तान एक दूगा ना एक लड़ू निकालो गया लड़ू दो हो जाए। समंदर बड़े गुष्चे में है। ए समुद्र माता कुछ गड़ बढ़ नहीं होनी चाहिए। इस समंदर में हवा होगी। आखिर समंदर है ना, कभी ऐसा होगा, लंबा उमर वाले चले आएंगे। जरवना, तेरी मुझे कुछ मत बोलना। ए, मेरे जीम में कुछ काला तक नहीं है जी। क्या आरे, समंदर में ग्या होगा, वा ना कुछ दिखाई नहीं दे रहे। वो तुम लोग का समझ में आ रहे कि नहीं। वो नावगा आएगा और नहीं तो क्या, उसके सा दूसरों कोई नहीं गया ना। आ गया अगया आ गया तो क्या जोते है। वो वो आवरत का नो करें ना। अले, तुम लोग चूप रहे हों ना, अगवां से प्रार्तना करो। मुझे तो दूर से एक नावगा दिख रहा है। ए समध्रमाता, दीदी, ये हमारा नावगा है किया। हाँ, हाँ, ये सच में आनंद का नावगा है। हाँ, पक्का हमारा ही जगह का नावगा है। आओ, आओ, जिल्डी आओ, क्या मिला देखेंगे। कुछ नहीं आए, आज कुछ नहीं मिला। इनकी काबलियत है, इनके लिए हाँ जिन्दा है। अरे, क्या हाँ है बीच समधर में। मुझे आज इस बू करें न पड़े, एक पैसा भी नहीं मिलेगा। जब समधर मा के पास नहीं जाना है, तो नहीं जाना है। या तो खाने पीने के लिए होटल जाएंगे, नहीं तो कहीं पे बैठके पी रहे होगे। समुद्रमा को तुम लोग नहीं जानते जितना मेहनत करके तुम लोग कमाते हो न उसी मेहनत के साथ अपने परिवार का देखबाल करो वरना ऐसा ही हल होगा चलिए मा आपे आज तुम लोग सब क्या पियाओगे ते राजु भाई राजा भाई राजा भाई एक कौन है रहे हाँ मैं ही हूँ अरे भाईया ये हवा और तूफान रुखने की नाम ही नहीं ले रहे बहुत सारे घरों में खाना पकाई नहीं है बच्चे को जड़ा देना और एक बरतल लेके आना समुद्रमा मचाएगी बाखी सब कहा है मैं जी इधर देजिए इसमें कुछ दे दो लीजे जी आज इसके कारण बच्चे लोग भूके नहीं पड़ेंगे बहुत बड़ा धन्यवाद आपने जाते हावा थोड़ा थंगया लग रहा है ओ बड़े भाई बड़े भाई कौन है खाना लेगा है या क्या हाँ जी उनसे बोलिए बरतन लेके आने के लिए दो बरतन लाना अरे भाईया अगर आ रहे क्या अली भाई आ रहा हूँ मैं लो लो चटनी भी लो ये लेजिए अरे मेरे प्यारे बेटा तू हमारा भगवान है ऐसे की भगवान सामने आके खड़ा है वैसे ही धेरो भगवान बाई की रुको मैं तो बता रहे हैं ना एक बात धेर थो साई हे किदर जा रहे हो वो मुझे मारने के लिए भगा रहे तो ही बता ना बया इनकी बात सुनकर कैसे चुपचाप रहू क्या बोला इसने जो कुछ बताया बया को बता माल में इसने क्या बताया एक दिन समुद्र के अंदर जाकर डूब मरूंगी ऐसा बोला तुने क्यू मरना चाहता है तू अगर पापा निक्को को मना नहीं करेंगे तो हम मर जाएंगे मेरे जैसे एक गरीब और अनात को इस लड़की को मेरे हाथ में देगी क्या बाकी सब ठीक है लेकिन तुमारे लिए कोई नहीं तो हम सब कौन है भाई जब से तू मुझे मिला है तब से तू मेरे भाई जैसा है मेरी मा के लिए तू है एक बेटा है आप ये वाके ले लिए क्या मुझे सब कुछ पता है यहाँ पे क्या हो रहा है मैं तुम्हे मदद करूँगा इससे शादी करने के लिए कुछ चीजे मैंने भी तैय किया है जितना भी मैं कमाऊंगा ना उससे तुम्हारे लिए भी एक नाव लूँगा उसके बाद मेरे घर के सामने तेरा भी एक घर उसके बाद तु आ जाना इससे शादी करके देखो कैसे शर्मा रही है जाओ ना बया एक बत और हर एक चीज में आप कुछ तैय करते हैं ना आप कब अपने प्यार को लाएंगे उसके बारे में भी तो कुछ तैय करना है ना अरे नीली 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 बाहर आओ तो नीली इतने दिनों में तू कहा थे अभी रोना बन करें मैं आया ना तेरे लिए मेरे नीली को मैं किसी के लिए नहीं बेजू करें प्यार को प्यार को मैं आयार को मैं याब तैयार को कर दो कर दो मेरी दिल की राणी तु आजा अब मेरे गले में लग जा तु तेरे मुस्कुरा हट कितना सुन्दर है प्रेम की सागर में तो डूब जाकर आजाओं में तुम्हारे बाहों में हम दोनों जाएंगे तारों के पास देखो ये जहां कितना सुन्दर है हम दोनों जाकर नाचेंगे आजा मेरे प्या तु आजा मेरी दिल की राणी तु आजा अब मेरे गले में लग जा तु पेरे मुस्कूरा हट कितना सुन्दर है इतो बताओं मन मी जाएंगे क्या है क्या तू मेरा सब कुछ हो मेरा चांद जैसा संखर राजा दिल के धड़कन तुझे तो पुकारें तू आजा पूलों की राणे मेरे दिल में आकर समीच जा देखो अभी गुन्गुनाव में ये मिलन कितना सुन्दर है हम दोनु मिल कर गायेंगे मेरी दिल की राणी तू आजा अब मेरे गले में लग जा तू तेरे मुस्कुरा हट कितना सुन्दर है मुस्ट आजा जाज जाजा तू इन्माम था नदे जाजा तू आजा तू आजा तू आजा तू आजा पान आजा उन्माट कितना सुन्दर है बहरों की हवा कितना अच्छा है मन में तो हलचल हो जाता है तुमें तुमें गई लग जाएंगे मंदिर जाएंगे हम पूजा करके मांगू तुझे में जीवन साती में जिन्दगी में आगे चल जाओ तेरे लिये में तो गीत जाओं हम दोनों गाएंगे निलकर ये प्रेम का मिलन कितना अच्छा है मेरी दिल की राणी तु आजा अब मेरे गले में लग जातू तेरे मुस्कुरा हट कितना सुन्दर है प्रेम की सागर में तोडूब जाकर आजाओं में तुम्हारे बाहों में हम दोनों जाएंगे तारों के पास इधर कोई नहीं है क्या है कौन है क्या आप आपको मुझे याज है क्या काफी साल हो गए हैं क्या तु मुझे ख़ड़ी हैं आपके सब छोटे मालिक के छोटा भाई हूं मैं हम्शा मेरा नाम है हाज जाने के बाद सब मुझे हाज ही बुलाते हैं मेरे भाई के नौकर के बोलने के बाद तुम्हारे बारे में पता चला बड़ी बेहन की बच्चे के लिए अपना ही जिंदगी इत्याक दिया हाँ छो पूटे मालिक को मैं और एक बहन भी है मेरे को बच्चे नहीं है मेरी बहन को थी तीन या चार शाल पहले वो तीन जन एक एकसिडन में देहांत हो गया सच बोलो तो अभी हमारे खांदान के वारिस अभी कोई नहीं है थोड़े जमीन जायदत सब है वो सब बेकार पड़ ज हमारे खांदान का एक एक जनम एक बेटा इसी गव में है पहले उनसे मिलना है वो आने के लिए वक्त होगा कोई परवा नहीं आज नहीं हो तो मैं आओ कभी आओंगा हाँ आपके प्यार के बारे में भी उसने मेरे को बताये है आप उसको भूले तो नहीं उसे में कभी भी भूलने पाऊंगी एक चुम्माद हो गया चोड़े ना बच्चे को मुझे दे दोना देखे मेरे बच्चे को मुझे दे देना आओ आओ ना बेटा आओ ने पापा, पापा मुझे मा जाटो, पापा मेने कोच्छ रही किया पापा, पापा मा, वो कौन है, यहीं से जा रहे हैं ना ओ, क्या है कि कौन है कि मुझे पता नहीं है, हमारे गर से यहां निकल रहे थे, तुम आओ, काफी लेक्या दियो हमा, मैंने एक अच्छी नाव देखा, दाम भी कम है जाग होने से पहले करिद लेना सुनो, मैं एक बात पूछेंगा तो आप गुसा नहीं करेंगे अगर तुम्हें एतराज नहीं है तो अगर पसंद है तो मैं वो नीली को तुमने उसे देखा है क्या उससे मिलने के लिए गया था अगर तुम्हें एतराज नहीं है तो ओ लोग तुम्हें मार देंगे लेकिन क्यों, मेरे पास भी नाव है अभी फिर भी वो लोग दन्वान है बेटा अगर नहीं मिला तो मैं उसको लेकर आऊँगा मैं बुलाऊँगा तो वो आएगी आनन्द ए बाईजान ए बाईजान आपके लिए एक चाय लो क्या हाजी आमिना एक चाय लेना आपके लिए मेरे पास एक खुश कबरी है तो एक और एटम लाऊं क्या आप जो भी एटम लाए हम खालेंगे आप तस्रीफ रखिए आप इधर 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 बैट इधर बैट इधर बैट इधर बैट ये अभी नहीं बताओं तो मेरा जिगर टूट जाएगा जली बोल जली बोल जली अरे मकर भाई मैं अभी शहर से सीधा यहां आया किस लिए मालूम है ये हुई ना बार वहाँ एक अरब वाला आया है अरे मकर तू अभी बड़ा आदमी बनने वाला है ना और कुछ नहीं उनको एक शादी करना है अरे ये तो मैं सुनते ही मैं सीधा दवड के चले तेरे पस मकर अभी कौन है कौन है मकर अभी करोर पती है ना करोर पती वाके में तू मकर नहीं रमला लो है अल्ला मकार देख फिर से सही नहीं ये सही नहीं क्या रहे पानी देते वक्त वहां क्या बाचीत कुछ नहीं है तो फिर आज से तुम्हारा कोई पानी वानी नहीं चाहिए जाओ भगो तुम्हारा पानी नहीं चाहिए जाओ क्या है क्या रहे साइतान तुमको अंदर कोई काम दंदा नहीं है क्या वो बिचारा है ऐसा क्या लो यह जाके दे दो उसको जाओ ए आमिना अपने बेटी को जाके बोल दो बेकार के बगवास में नहीं पड़ने का हट जाबे अंदर ए मकार भाई यह अगर अभी रोका नहीं तो फिर बहुत बड़ा मुश्किल होगा मैं जाके जितना जल्दी हो सके वो अरब वाले को लिके हैं ठीक है वो बंद करो यह आवस बंद करो यह आदमी क्यों यही काम है और समय यह बजाता ही रता है उसको कुछ भी दिखता नहीं यह न तो हमारा दुख उसे कुछ भी नहीं दिखेगा पिछले वर्ष एक दिन रोड में एक गाड़ी के नीचे घाया था यह जट से मैंने नहीं कीचेगा तो यह मरजा था था उस दिन मुझे मालुम पड़ गया इसको आखका रोशनी चले गए उस दिन से हमारा दोनों का जिन्दगी सर्वनाश हो गया अरे तु कुछे मुझे बतना वाली ती न लगता है वो अदमीत फिर आएंगे आनन को लेके जाएंगे बाद में में कभी जिन्दा रही रहेंगी मैं इस समुद्र के अंदर जाकर वो सब चोड़ दाना तो अब इस समय उसे एक ब्या करवा दो सच में उसे ब्या करना ही पड़ता है वो नहीं हो सकता है क्योंकि वो नीली के पीछे पड़े है वो एक लेक्षमी क्या बेटा उसे ब्या करने में सुनता है इधर सब कुछ वो ही बोलता है तो ये उसे ब्याक नहीं करेगा तो भी, वो लेड़ी की सर्च में इधर दोड़ कर आएगी यहां से भी चोड़ना पड़ेगा क्या, ए समद्र मता, हमें तोड़ा भी प्रशान नहीं रही तो इस तरह पारिशान मत हो, मैं एक बात बताओं, आनंद को एक ना हुआ है ना, तो हमारा साप से जाकर लड़की मांगो, हमारा साप वो आवरत जैसा नहीं है, अच्चा आदमी है इस बारे में तुम सोचो, अभी मैं चलूँ क्या उठो जी, चल जाएंगे ठक, सब मेरे मचली खरिद कर पाईसा नहीं देता है, मुझसे भी यही होता जाता है अरे, जेलदी चलो हाँ, हाँ, तु जेलदी जा, तुमारा बेटा है ना, उदा है अरे, देदी, घर में जाकर मुझे बहुत बड़ा काम है, मालूम है तुझे देदी, ऐसा ही बोलता है, तु गुसा मतो जा चल, चल, सब लोग जाओ, मुझे क्या है, मुझे मचली बेचना है जाओ, अरे, जा, जा, चलो अ, देदी, इधर आनंद का गेर कहा है? तु एसे चल कर मत दिखाओ, बेड़ी आई वाली, मैं दिखाओगे, नै, नै, इसे पूछेगा तो ये हमसे नहीं जवाब दिया ना? मैं दूसरे गाउं से आती हूँ, स्कूल में पढ़ती हूँ क्या, तुम स्कूल में पढ़ती है? हाँ, दूसरे गाउं से पढ़ती हूँ दूसरे गाउं से आती है? उदर तुमारा गेर कहा है? देखो चोकरी, ये दीदी उस गाउं की है उदर रेविदास का बेटी हूँ मैं क्या तू रेविदास की बेटी है हो मैं और तुमारी मा बचपन का दोस्त है तो तुम रिष्थदार है अरे बाउत बड़ा रिष्थदार है अरे इदर की लेश्मी है ना उसका बाई है ये रेविदास अरे लड़की तुझे तो ब्याग ते हुआ चुका ना वो वो शादी नहीं हो पाएंगे क्यूंकि मैं आनंद से बहुत प्यार करती हूं माल में अरे बापरे ये लड़की क्या क्या बात करती है देखो चोकरी जल्दी वापस जा देखो दीदी मैं एक बात बता हैं तुम तुम्हेरा खाम देकर चलो ना इदर से मैं जाती हूँ देखो चोकरी लोग इसे मत दिखाओ आनंद को अरे तू क्या करिया चल दिया अरे चोकरी तुझे मालूम है तुझे देखने के बाद वो माबाप के जाकर बताएगी कोई बात नहीं है मुझे इस बारे में कुछ भी डर नहीं है तुझे आनंद को कैसे मालूम चोटे से उमर में मुझे आनंद मालूम है हम दोनों येकी गाओं में पलबड़ी हुई न, इसलिए मुझे दूसरा शादी पसंद नहीं है, मैं इससे भी जाकर शादी करूँगी तु सच बताती है, तुमारा माबब दुमारा ब्या के बारे में दूसरा सोचता है न उन लोगं का पसंद का लड़का मुझे पसंद नहीं में शादी नहीं करूँगी इस तरासे से सीधे चल जाओ, हम दोनों गेर में जाकर उतना कामें जल्दी जाना पड़ता है, इसलिए जाती हूँ देखो, वो ये घर, आनद का मा ये वो, दीदी मा आओ ना, बेटी, मेरी लादली, तु अब मुझे देखने यहां आई है, बेटी देखो, दीदी, ये वापस नहीं जाएगी, मुझे मालूम है तुमारा बेटा को ब्या करने वाली है, वो आवरत इसके माबाब को देखने के लिए गई है ठीक है, मैं चलती हूँ आनन्द कहा है, काम होने के बाद आनन्द और उसके दोस्त को लेकर, जाल लेकर आने गए है तुमारे गर में बिना बता यहां आना अच्छा नहीं है, पार्शाल गई लड़की गर नहीं आया तो बहुत चिंता रखते हैं जल्दी घर जाओ मुझे कुछ फार्क नहीं पड़ता, मैं कभी वापस नहीं जाओंगी, मैं आनन्द के पास रहूंगी हे मया, तेरे पापा हमको मार देंगे ऐसा कुछ भी नहीं होएगा मैं जब तक जिन्दा हूँ, आनन्द को कुछ नहीं होने दूँगी मैं इसी तोड़ी कहूंगी बेटी, मेरे दोनों आंकों में आनन्द और तुम भी हो अच्छी माहे, मुझे प्यारी लगती है तू चलो चलो, आंदर चलते हैं उस सुन्दुरी ने तुम्हें देखा है न, बस पूरा गाउं फैला देगी वो आव आव तुम यहाँ बेटर बेटी, मैं काफी लेके आती हूँ, लगता है पाठचाला जाने से पहले काई होगी न तू हाँ, माजी, मैं यह दो पर को खाई थी, मुझे भूक नहीं है अरी, कहा है तू? ओ मनलक्ष्मी है चुपकर बेटी एदर, ए जल्दी आ बाहर कौन है? इस गाओं की एक आउरत हूँ, वो लेड़की को बाहर चोड़ दो तू अहां, ऐसे कौन है? कौन है वो? कौन रिश्चिदार? कहा है? हाँ, कहा है? देखो, मुझे सब कुछ मालूम पढ़ गया अब ही इदर आईए न, यह चुकरी, वो कहा है? ओ, उस लड़की, मैंने बात करके बेज दिया है, लगता है उस जर्फ जारी हो अंदर जाके देखू क्या मा? नहीं, नहीं, तुम खड़े हो जाओ, हम फिर देख लेंगे, आभी तू चल मेरे साथ हाँ है बगवान, चली गई, अच्छी दिन निकला देखो बेटी, मैं जो कुछ कह रही हूँ, अच्छी तरह सुन लो, अब तुम गर जाओ मा? क्या बत पतर है, मैं जाओं गर? नहीं, गर जाओंगी, सामधर मैं जाकर धूबूँगी मालू नहीं, क्यों ऐसे जिद कर रही हो? ए बगवान, मालू नहीं, मुझे क्या करना है? नीली नहीं चाहती, तो ठीक है, वो यहीं पे रह सकती है आनन्द ठीक ही कहता है, आप दोनों के मर्जी है आन्द ठीक है, वो लड़की को बाहर बेज देना मैं जर्य को बोल रहा हूं, बेज दो उनको बाहर नहीं, नहीं बेजूँगा मैं देख लेना आप वो मेरे लिए आई है, मैं उससे शादी करूँगा मैं देख बाल करूँगा उसका शादी तहीं क्या हुवा लड़की है, तू क्या समालेगा मार के इसका घर जाला दो, क्या के उस लड़की को बाहर निकालो नेली, मेरी मार आनन्द आनन्द अरो, मारो, उसे मार लालो, इदर से बहा दो आनन्द, मेरे आनन्द को कुछ मास करो, उसे चोड़ो, उसे चोड़ो आनन्द, मेरे उसे चोड़ो कौन है आप लोग कहा जा रहे हैं ठेरिये मैं तो समदर जा रहा हूँ यह तो शहर जा रही है वही तो पूछ रही है वो लड़की कौन है हाँ वो तो मेरा भाई की छोटी लड़की को तेरे को मालूम है न उनी की बेटी है यह ओ सारुसू की बेटी है अच्चे तरह बड़ी होगी है बहुत पड़ी लिखी है रस्वी कक्षा में फिल किये आप कॉलेज में पढ़ाई कर रही है मैं टूटिरियल कॉलेज में पढ़ती हूँ इसका बाप एक मांजी होते हुए भी पढ़ाई-बढ़ाई के लिए बहुत एहम देता है अब सरसु कीत अब्यत्र टीक है ना नहीं नहीं मां अभी मचली बेचने के ल पहले अपने को एक बस में चड़ने के लिए डर लगता था ठीक है बेटी तेरे मां को ये जरूर बताना कि मैंने उसका कुशल पूचा है बूलना मत इस लड़की तुमको पसंद आया क्या ये क्या प्लूचर है आपने ना सुन्दर है लड़की वही मैं भी बोल रहा अईसा नहीं बुलाने का नहीं तुम अईसा अभी बुला सकता है ये पागर हुआ आपको मैं जाते हूँ बहुत अच्चा लड़की है ये तुमारे लड़के के लिए अच्छा होगा क्या मैं ही इस बात पर पूछने वाली थी अगर आपको पसंद आया और वो मिलके लड़की देखने हूँ हाँ जाएंगे आँ वो ठीक है पहले उसको ये बात बता देना तो मैं उदर जा रहा हूँ जल्दी आणा है जल्दी आणा है जल्दी आणा मा आनन्द एलो काफी पीलो आज दिन अच्छा नहीं था सामुद्रा ये सही है बेटा हाँ राम ने एक बात बोला था तुमने बोला था क्या बहुत अच्छा लड़की है अच्छी तरह पढ़ाई भी की ही जो भी हो मुझे नहीं चाहिये करके बोला वैने मुझे कभी भी एक बीवी हो तो वह मेरी नीली ही होगी आनंद जो मैंने बताया बूल गय है जो में कहते हूं वो मानों कि नहीं इसके बदले में कुछ भी बोलो मैं मानूंगा अनंद मेरे बात तो सुनो अनंद यह मेरी जिन्दगी की सवाल है आनन मेरे चोटी लाली है ना तू मेरे बात तो सुनना पड़ेगा ये पंचमी मुझे तुमसे कुछ कहना था कृपिया यहां से चले जाए अगर मैं आपसे बात करूँ तो सब लगबुरी नजर से देख रहे हैं कह रहे हैं कि करपा ही जैसे तुम भी पंचमी ये दुनिया गोल है एक जगा वरना दूसरा जगा घर पे मेरा शादी का तयारी हो रहा है मेरे चाचा के साथ मेरा बात हुआ उन लोगों के ये बच्चा चाहिए क्या कह रहे हैं इस बच्चा और उस मा की क्या समद्द है ये कार्तिका और प्रताप का बेटा है आप मेरी बच्चे है आपके गर में जो कह रहे हैं उसे सुन लीजिए जो लड़की वो कह रहे हैं उसी से राड़ी कीजिए हम इस गाउं को चोड़कर चले जाएंगे जो कुछ इस गाउं ने हमारे बादरे में बताया किसी और के बच्चे नहीं है ये मेरा बच्चा है ये मेरे बच्चा पंचमी पंचमी कौन है आ रही हूं देखो तुम्हारे लिए क्या लाया बच्चा सोया नहीं गया सो रहे थे अभी उठा है यहां देखिए मैंने तो बताया है न यहां ना आने के लिए तुम्हें देखे बिना मेरा जिया नहीं जाता इसे भी ये तो आखिर मेरा दोस्त का अउलाद है यह देखिए बेकर की बादे मत कीजिए ये प्रतापा और कार्दिका के बेटा है और आप ये मेरी बच्चे है इस गाउं वाले हमें इस गाउं से भी बागाना है क्या तुम दोनों के लिए मैं हूँ नहीं मेरी दीरी को जो हुआ है अएसे मेरे और इस बच्चे को नहीं होने चाहिए आप यहां से जाहिए हमें मोड कर भी नहीं देखना है अगर मेरे पागल पापा को कुछ हुआ है तो ना ये ibaगा दुबारह यहां मत आना चले जाहिए यहां से मुझा अहां युझां पालSi कि सक्रुमा जर हो। मा, मैं जाके जल्दी वापस आजाओंगा आप कौन हो, मैं जानता नहीं हूँ आप आनन्द है, मैं आपको पैचनता हूँ हाँ जी, आप शायद मेरे को पैचना नहीं आप थोड़े दिन पहले इधर आये थे ना मैं आया था, आपसे मिलने मेरे लिए, क्यों आपके मान ने कुछ नहीं बताया किया मैं बात उल्टी सीधी नहीं करूँगा इसलिए सीधी सीधी बताऊंगा तुमारे बारे में मेरे नवकर ने बताया है मैं और मेरे बीवी बहुत सोच समझ के एकताई किया हमारे खांदान के आपके वारिस तू है मैं? क्यों ऐसा? मैं आपका कौन हूँ? तुम आखिर मेरे बड़े बाई का बेटा है एससे मत बूलिए मेरा पिताजी का नाम प्रताप है यहां के सब लोग जानते है कि मैं प्रताप का बेटा हूँ वो ठीक है जैसे भी हो हमें अपना इरादा ताई कर सकता है कि नहीं? इस बात के लिए आप इधर मत आईएगा आपका कुछ भी हमें नहीं चाहिए इस सिलसिले में तुम हमारे लिए कुछ नहीं करना पड़ेगा उस जमीन दौलत मैंने बोला नहीं चाहिए मैं अगर यह सब लूँगा तो मेरा मा का नाम खराब हो जाएगा नाना ऐसा कभी ने सोचने का और कैसे सोचूंगा मैं मेरे पिताजी का नाम आपने बदल दिया और मैं चुछ रहा हूँ देखे, आप उमार में मेरे से बड़े हैं इसलिए मैं कदर कर रहा हूँ आप जाहिए मैं हाथ्स जोड़ जोड़ के कह रहा हूँ चाहिए फीटा मैं आपसे कह रहा हूँ जाहिए हां से मुझे माफ कर दो बेटा उस आत्मी आने के बारे में तुझ से चुपा दिया था मैंने हमें तो सिर्फ पैसे की कमी है तू दुबारा मत लीबी की वजह से अपनी मा को नहीं बेचेगा ये तुम्हारा बेटा ऐसा नहीं है मेरा पिता जी का नाम प्रताप है मेरे बारे में आप क्या जानते हो मुझे अच्छी तरफ मालब है कि तू प्रताप के बेटे हो मेरे दीदी कार्तिका वो बहुत अच्छे लड़की है उस दिन मौहमतकान ने मेरे पापा को बहुत अन्याय किया है इसलिए मेरे दीदी ने उसने पसंद किया मागर कार्तिका दीदी ने प्रताप को अन्याय नहीं किया है मुझे पता है मा जब भी मैं रात को समद्र मा की पास जाता हूँ तब मैं उनकी पास ही रहता हूँ अन्द अरे बेटा, अरे हमारे बेटा हम तो सही में बच गए समद्र अभी बड़ा क्रोधी दिख रहा है पानी सारा पुरा खतरनाग लग रहा है साथ में बहुत सारा दौलत भी ला रहा है तो ज़्यादा मचनें पाकर सकते हैं ना हमारे जहां तो पुरा दौलत ही दौलत है आन्द आन्द बेटा, चुबह ओने को आया है अब ज़्यादा समय नहीं है अली भाई किदर है? वो सो गया होगा पकार भाई के दुकान में सोते हैं ना वो हमेशा मस्तान के दुकान में ही सोता हैं ना तो फिर आज क्या हो गया? आखिर लड़की के बाद है ना बिना चुके रहा पाऊगे क्या? किसी के बारे में भी बुरा कहने के लिए आप ही पहले होंगे यह हुई ना बाद देरी किये वो गुसा हो रहा है हम पे ऐसा हालत हर वक्त नहीं मिलेंगे ए आनत भाई हम एक काम करेंगे हम लोग चलेंगे उसको यह आखे वेट करने दे उनका हिस्सा दे देंगे ए वो का आखे नियम इससा सिर्फ काम करने वाले का है क्यों वानत भाई अरे जरा चुप रहना तुम लोग तुम लोग काम के लिए तैयार हो जाओ सुनिए अली बाई को देखा क्या काई कुछ नहीं देखा कई बार मकार के दुकान पे गया लेकिन आज दुकान भी खोले नहीं हले मकार भाई के साथ वो भी कहीं चले गया होगा क्या उनका बीवी से मिला वो बोली कि वो अपनी बेटी को लेके वार कहीं शहर में गया हुआ है उस समय अपना बंदा वहीं था वहीं सब कुछ बोल रहा है हाँ अपना बिजनेस करने के बाद हम ढूनेगे आप लोग दुकान में देखिए और मैं जाके आउसे ढून के आता हूँ आप जो कह रहे हो मुझे पता नहीं वो मुझे मानने के लिए इदर आएगा तो रमलत इदर से चली गई बिचारी मालम नहीं है वो कहा है इस सब का कारण वो काजल बेचना वाला है इससे क्यों दोशू मेरे कारण से हुआ है भूक मिठाने के लिए एक काम के लिए दर आई थी तब तो आली भाई जंगरा के समय में वो भी आहा थे वो रमला को ले के जने के लिए सोच था मगर नहीं हुआ वो सेतान उससे मार डारता था जानते हूँ किदर गए है मुझे मालम नहीं है बेटा पतान नहीं किदर गए हाँ लो ये पकड़ो इसको रखो ओ कहा गया है ओ आली से मिलने गया है आली बै अब तक नहीं हाया है क्या काम जाते वक्त बहुत ढूंडा उनको आज दोपेर को भी नहीं मिला उनको कहा गये होंगे बेटा सभी के पारे में आनंधी फिकर कर रहे है कोई उसकी फिकर नहीं कर रहे है देखिये जचा जब से वो चोटे है ना नीलिया और आनंद ने एक साथ खेला करते थे उसी की वज़े से उस गाउं को हमें चोड़ना पड़ा जब आनंद ने नए नीव और सब कुछ करीदा है ना उनकी जिन्दगी बदल गए होंगे अब तो मेरे पेट जल रही है देखिये बैया इस गाउं में उस लड़की को दुसरे और लड़की से शादी करना है मालूम नहीं क्या होने वाला है अरे कोई भी किसी से शादी करने से हमारा क्या अन देखे बिना चलना अपना बेटा को बहुत अच्छा और एक लड़की मिलेगा ना हाँ वो भी तो मैं भी कह रही हूँ जो मैं कह रही हूँ आपको भी समझने नहीं आ रहा है अब भी आनन्द उसके मन में उसी के बारे में सोच रही है इसलिए इस कौम भी छोड़कर कहीं और जाने का सोच रही हूँ किधर जाने की बात कर रही हूं मा अच्छा, अली से मिला क्या नहीं जी कल के होता अरे इसमें क्या डूनने का कल काम के लिए जाते वक्त वो पहुंच जाएंगा न मैं वहाँ इतना देर तेरा ही बेट कर रहा था पैसा मैं इनका हाथ में दे दिया मैं जा रहा हूं मा कुछ खाने के लिए गरम-गरम मचली की करी है आरे वहाँ ठीक है अरे आनद भाई हमारा अली अली भाई दो लो आजा कि अली भाई अली भाई, क्या हो? अली भाई क्या हो? अली भाई अली भाई आनन के चेले जैसे जब चल रहा था मैं समझा यह आली एक अनाथ है उनको देखने जो भी लोग आए उनका रिस्तेदारिश नहीं है रहे उसका मरा पढ़ा हुआ देखकर उससा आ नहीं जा रहे मेरा भाई हम इसे एक गया अरे भाई कुछ उदार पे मिलेगी क्या पैसा कल दे देंगे आज पैसा दो कल उदार पे देंगे अगर इनको समझ में आया तो बहुत अच्छा है अब इतो दारू नहीं मिलेगा अब तो उटके चले जाने का ना अबे तू जाना भे अबे राजु भाई चल इसी को बोलते हैं जब बात बोलते हैं किसी को समझ में नहीं आता है या राजियो भाई जल्दी आना अरे उस्ताद कल अपने को दुकान खोलना है कि नहीं नहीं मेरा मतलब पर्शो रोज आपका शादी है ना कल हम माउज मराएंगे ना अब एक बात बताओ उस लाउंडा और उस लाउंडी के बीच में कोई गरबर था क्या कौन लाउंडा और कौन लाउंडी अरे वो आनांदा और मेरी होने वाली पत्नी अगर वैसे पूछो तो मैं तो हाई भूलूँगा क्योंकि अंदर की बात बोलने से अंदर की बात किसका? नहीं, उनको अंदर की बात देखे तो, ये बंदा उस गाउं से आए, कभी कभी ये लॉंडी भी उनको डून के आते है हाँ, इस बात का पता करना है, तू कली वहाँ जाना, वरना हम बुडबक हो जाएंगे न हम तो बुडबक नहीं बनेंगे न, आप लेकिन बुडबक बनने का चांस है, मैं जाओंगा, जाके पता करूंगा, लेकिन फायदा नहीं है न, परसोर उसको शादी है न अगर इसमें कुछ सही है तो उस हिसाम में सोना मांग सकता हूँ न, अभी नहीं पूछो तो नहीं मिलेगा लो, ये हुई न, असल की बात, शादी के बाद हमको होश या रहना पड़ेगा, आग और बारूद एक ही जगे पे है न, आग अगर बारूद में आके गिरे, या बारूद आग में जाके गिरे, धमाका तो हो गई न, उस लोंडे को यहाँ से भगाना पड़ेगा आनंदिता देखो, बहुत देर हो गिये बेटा, आओ, गर आकर कुछ खालो आप जाहिए मा, मैं फिर आऊंगा आओ ना बेटा, जब से तुम समुद्र से निकले हो, कुछ भी नहीं काया है, मैं भी कुछ काया नहीं आप जाके खाईए, मुझे कुछ नहीं चाहिए मुझे रूला ना मत बेटा, मुझे मालूम है तेरे मन में क्या चल रहे है हमें तो यही की लिखा हुआ है किसमत में नहीं है तो नहीं चाहिए मुझे नहीं, लेकिन कल, मेरे सामने ही वो हम कहीं और चली जाएं क्या कहां जा सकते हैं बेटा मैं भी उसी के बारे में सोच रही थी इस समुत्र देदा इसी है एक लड़का और लड़की को कुश कर देती है बाद में बाद में मा इदर देखो बेटा द्यूसरे लड़की से शादी करो और बच्चों के साथ कुश रहो नहीं जाहिए कुछ मत बोली आप मुझे छोड़ दीजिएगा अकेले रहना चाहता हूँ मैं हे बगवाल मेरे बेटे के मन को तुझी से लाना होगा मालुम ने मुझे क्या करना है अरे जरा जल्दी करो न यार लो वैसे आज दार्यू के दुकान नहीं खुलेंगे क्या आज नहीं खुलेंगे कल दुकानदार की बेटी की शादी है हाँ कल ये शादी ओने के लिए ये बरकुरदा नहीं सोचना पड़ेगा अरे बहुत जर्वडी है तो तो माली के गरी चले जाना मैं तो उसके लिए नहीं आया मैं तो दूसरे एक चीज जानने के लिए आया मैरा पास टाइम नहीं है बड़ा अच्छा खेल चल रहा है दार्यू पिने के लिए कल पैसा चाहिए लो पैसा भी है इधर देख, पैरू भी ला सकता है, तू इधर आना, आना रे, मैं खेल छोड़ा, ठीक है, चल चल चल, हम अभी आते हैं, जो भी हो, प्राब्लम है तो खैल नहीं करना, खैल करने से प्राब्लम नहीं है, वो मेरी बाई के बेटी हो तो भी, उसकी बीवी के सोभाव में इस त अरे सुन, इस बारे को मैं कुछ भी करूँगी, हाँ, हाँ, आजी, आप आज ही उदर जाना, अगर शादी होना है तो, कहने वहने कुछ ज़्यादा ही होना चाहिए, अरे मैं अब भी चला जाती हूँ, ये पागल, ये पागल आयेगा तो भी मैं चले जाती हूँ, नहीं, मैं आज ही आना पड़ेगा, क्या, अरे तुझे भी सब कुछ मालूम है न, मेरे बाई को टी कहे तो भी, वह आवरत को पसंद होना चाहिए न, ये ही बात है, तू वापस आने के बाद ही, उनका काम तमाम करना है, वो लड़की यहाँ आते वक्त, वो बंदा यहाँ होना न माजी, नहीं तो नहीं चाहिए न, नहीं नहीं ठीक है, पहले तू जा के आ, है, खरोसन डाल के मशाल जला भाई, आख देखके आनन्द भी आएगा, उसको मार के वहीं पर गाड़ देंगे, पेट काड़ के समदर में डाल देने का, मचली खा लेगे न, कुट चां से今ा, कुट अस्टा झाल कि अ, आ तो logrी खितावी आ, पॅब तो, जडआशएए तो गाँ मार के वहाँ है पर जितावी आतापशल टेंटा में तो आत्यो?. कि रख्सेो कि र 되고 कि रख्सेश घजी इंग रख्सेश कि रख्सेश जब बोगहाँ मुझे जो टिरो भाल को जिसके ना इसी जगए पे जीना है मुझे सुकूण से आ रहा हम से उससे मैं ही शादी करूगा तुम्हें प्री चर रहे हैं कर आनद मेरे बात सुनो रुको आनंद आनन रुको रुको आनंद कहां जा रहे हो माा मुझे छोड़ बताओ उसके बिना मैं जी नहीं सकता मुझे छोड़िये, मैं कह रहा हूँ, मैं जी नहीं सकता आनन्द, मेरे बात को सुनो, आनन्द जाईया उसके बिना मैं जी नहीं सकता आनन्द, मत जो आनन्द आनन्द, मेरे बात को सुनो आनन्द, मेरे बाद सेना, आनन्द, मुझे चोड़कर मत जाओ आनन्द, आनन्द, ने जाना बेटा आनन्द, देवी, कार्थिका देवी निली, निली, बाहर आजा, मैं आया उतरली वोट अलै करे पाणद अबे, हटना आनन्द, अरे, कहा जाती है, उनको रोकना मत क्या, आप अभी क्या बताया मुझे तू पागल पर नहीं बोलने का, उसको छोड़ा पेने मेरे मा, तू मुझे मारा अरे, सुनने को या चुट करना, आवाज नहीं निकलना ये में अगर तुमको पहले मारता है, तो ये खांदन कब का बच्गया होता पिताजी क्या बखवास बोल रहा है, तुम मूने खुलने का हरे, सूरत से ज्यादा प्यार करना वाला आनन्द ही है इसको आनन्द में क्या कमी है इससे ज्यादा मेहनत करने वाला ये काउ में मिलेगा क्या मेरा बहन सब कुछ जानने के बाद, शादी तै करने के बाद भी सही टाइम पर गहने ज्यादा मांगे तब भी मेरे को पता चला बेजी बेटी को उस गर में कोई शांदी नहीं मिलेगी बेटी, आनन्द के साथ जाओ आनन्द, कल या परसु मंदिर ले जाके इसके गले में एक मंगल सूतर पहनाना इसकी मा भी आएगी साथ में मैं नहीं होगी हाँ, तो फिर मा इन को ले के आओंगा बेटा, तुम लोग जाओ जाओ अरे रुको चल जाओ हुँ, बेका हुआ, यह बेका हुआ जाओ जाओ आओ जाओ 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 पा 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 अजर्जा को यह लड़की सौब देके वह अपनी बड़ी बेन के पास चली गई इस किनारे की हर एक लहर और प्यार कभी खतम नहीं होता